17.4 कपड़े धोने का सोडा वाशिंग सोडा इसे धावन सोडा भी कहते हैं इसका रासायनिक सूद्र Na2CO3 x 10H2O है आप देख चुके हैं कि बेकिंग सोडा को गर्म करके सोडियम कार्बोनेट प्राप्त किया जाता है सोडियम कार्बोनेट के पुना क्रिस्टली करण से धोने का सोडा प्राप्त होता है यह भी एक शार्किय लवन है Na2CO3 solid प्लस 10H2O liquid इस इक्वल टू Na2CO3 x 10H2O solid क्या आप बता सकते हैं कि 10H2O क्या दर्शाता है क्या यह Na2CO3 को आदर गीला बनाता है क्रिस्टलीय सोडियम कार्बोनेट के प्रतिक अणू के साथ जल के 10 अणू होते है इसका अर्थ यह नहीं है कि यह विलियन के रूप में होता है यह सफेद रंग का क्रिस्टलीय पदार्थ होता है जिसमें जल के अणू मुक्त नहीं होते है किसी भी लवण के सूत्र में जुड़े जल के निश्चित अणों की संख्या को क्रिस्टलन जल, water of crystallization कहते हैं धावन सोडा के क्रिस्टल को वायू में खुला छोडने पर जल के नौ अणों निकल जाते हैं और एक सफेद रंग का चूण सोडियम कार्बोनेट मोनो हाइडरेट में परिवर्तित हो जाता है इस गुण को उत्फुलन इफोरेसंस कहते हैं Na2CO3 into 10H2O solid खुला रखने पर Na2CO3 into H2O solid plus 9H2O 17.4.1 उप्योग usage 1. इसका उप्योग घरों में साफ सफाई के लिए किया जाता है 2. सोडियम कार्बोनेट का उप्योग काच, साबुन, वस्त्र और कागज उद्योगों में होता है 3. जल के इस्थाई कठोरता को दूर करने के लिए इसका उप्योग किया जाता है 17.5. प्लास्टर ओफ प्यरिस प्लास्टर ओफ प्यरिस रासायनिक रूप से केल्सियम सलफेट हेमि हाइडरेट होता है इसका रासायनिक सूत्र C.A.S.O.4 इंटु 1.5 H2O या C.A.S.O.4 होल ट्वाइस इंटु H2O होता है इसे जिपसम C.A.S.O.4 इंटु 2 H2O को 100 डिगरी सेलिस पर गर्म कर बनाया जाता है C.A.S.O.4 इंटु 2 H2O जिपसम 100 डिगरी सेलिस पर गर्म करने पर C.A.S.O.4 इंटु 1.5 H2O प्लास्टर ओफ प्यरिस प्लस 1.5 H2O प्लास्टर ओफ पैरिस एक सफेज चून है यह जल के साथ मिलाने पर पुनह जिपसम में परिवर्तित हो जाता है जो एक कठोर पदार्थ होता है C.A.S.O.4 into half H2O plus one and half H2O is equal to C.A.S.O.4 into 2 H2O 17.5.1 उप्योग यूसेज पहला इसका उप्योग डॉक्टर टूटी हुई हड्डियों को सही स्थिती में रखने के लिए करते हैं 2. मूर्तियां और खिलोने बनाने में 3. सांचे और मॉडल बनाने में 4. चौक बनाने में प्लास्टर ओफ पैरिस से बनी मूर्तियों को नदी और तालाब में विसरजित करने से जल श्रोत प्रदूशित हो जाते हैं कक्षा में समुह बना कर चर्चा करें कि ये किस प्रकार से नदी और तालाब को प्रदूशित करते हैं आजकल इसी प्रदूशन को कम करने के लिए मिट्टी से बनी मूर्तियों के उपयोग को प्रोचसाहित किया जा रहा है